Hi all, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो किस कपड़े के लिए कौन सी सुई की ज़रूरत है वो मैं आपको बताने के लिए आज ये वीडियो आपसे शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी हम मशीन की सुई लेने के लिए जाते हैं तो क्या होता है कि हम शॉपकीपर को बता ही नहीं पाते हैं कि हमें कौन से नंबर की सुई लेनी है। या तो हमको अगर पता हो तो इजीली हमें शॉपकीपर दे सकता है, या फिर हमें कपड़े के टाइप के बारे में पता हो, है ना। अगर हमें कपड़े के टाइप के बारे में पता है कि भाई ये किस टाइप का कपड़ा है, इस कपड़े का नाम क्या है, तो भी शॉपकीपर हमारी मदद कर सकता है वो सुई देने के लिए हमें। और कई बार ऐसा होता है कि शॉपकीपर को पता ही नहीं होता है कि उसे कौन सी सुई देनी है। अगर आपको फैब्रिक के बारे में पता है तो शॉपकीपर को सुई के बारे में नहीं पता, वो तो जस्ट एक सेल करने के लिए एक सेल्स बॉय है, तो बस वो आप जो मांगोगे वो आपको दे देगा। लेकिन हमको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हम किस टाइप के फैब्रिक से स्टिचिंग कर रहे हैं, कौन से कपड़े पे हम स्टिच करने जा रहे हैं। तो उसके लिए तीन तरह के कपड़े होते हैं। एक तो लाइट फैब्रिक होता है, एक मीडियम फैब्रिक होता है और एक हैवी फैब्रिक होता है। तो लाइट फैब्रिक जो होते हैं उनके ऊपर हम 9 से 10 नंबर की सुई को यूज़ करते हैं। लाइट फैब्रिक जैसे शिफॉन और जॉर्जेट और शीयर फैब्रिक जिसके हम कर्टन्स बनाते हैं। तो ये जो कपड़े होते हैं ना, जो छने छने से होते हैं, थोड़े से ट्रांसपेरेंट होते हैं, जिसमें हमें लाइनिंग लगाने की ज़रूरत पड़ती है, तो उसमें हमें चाहिए होती है 9 से 10 नंबर की सुई। तो जो भी लाइट वेट के फैब्रिक होते हैं उनमें हमको 9 से 10 नंबर की सुई का यूज़ करना चाहिए। जो दूसरे टाइप का फैब्रिक है, मीडियम फैब्रिक, वो लाइट वेट से थोड़े से हैवी होते हैं वेट में, ठीक है, और उनमें आपको अस्तर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ऐसे जो कपड़े होते हैं, जैसे उनका नाम है जैसे कि लिनन, टफेटा, पॉपलिन, पॉलिस्टर, है ना, जर्सी या double knit fabric. Double knit fabric मतलब जिसके हम कार्डिगन्स बनाते हैं ना, कार्डिगन देखते हैं आप, दो तरह की बुनाई एक साथ चल रही होती हैं, तो वो होता है डबल निट फैब्रिक। तो इसमें क्या होता है, इसमें हमें हमें कौन से 11 से 14 नंबर की सुई यूज़ करते हैं हम इसमें। लाइट फैब्रिक में हमने 9 से 10 नंबर की सुई यूज़ की थी और मीडियम फैब्रिक में हम 11 से 14 नंबर की सुई यूज़ करते हैं। तीसरा फैब्रिक आता है हमारा ये हैवी वेट का फैब्रिक, वो इससे भी ज़्यादा, मीडियम से भी थोड़ा हैवी वेट में होता है। जैसे आपने सोफ़े का कपड़ा देखा होगा, बोलते हैं अप होल स्टोरी फैब्रिक, है ना। तो ये जो कपड़ा होता है इसमें थोड़ा वेट ज़्यादा होता है। डेनिम है, ट्विड है जिससे कोट पैंट बनते हैं, है ना। गैबर्डिन है, गैबर्डिन जो है वो एक कॉटन का ही टाइप होता है जिसकी यूनिफॉर्म्स वगैरह बनते हैं। तो इस टाइप के कपड़ों के लिए हमें चौदह से सोलह नंबर की सुई की ज़रूरत होती है। तो अब हमें ये पता है कि हमारा कपड़ा किस टाइप का है। तो अगर आपको अपने कपड़े के टाइप के बारे में पता है तो आप शॉप पे जाएंगे, अपने कपड़े का टाइप बताएंगे और शॉपकीपर आपको निडल दे देगा और आपका काम भी क्लीन होगा। जितना छोटा नंबर होता है ना सुई का, जैसे नौ से दस है ना, उसका जो होल होता है वो भी उतना ही छोटा होता है। तो ये भी आप देख के समझ सकते हैं, होल को देख के भी समझ सकते हैं कि भाई ये लाइट फैब्रिक के लिए यूज़ होगी सुई या मीडियम के लिए या हैवी के लिए। तो ये थी कुछ जानकारी मेरी तरफ से। I hope आपको ये समझ आया होगा और कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ आप मुझे पूछना। और फुल वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you. आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।